Hello friends, I am your study mate Sarika Ramola और आज हम करने वाले हैं हिंदी की यूनिट थ्री जो है देवनागरी की लिपि का विकास। ठीक है फ्रेंड्स, मैंने आपको पहले भी बोला है कि हमें हर टॉपिक को क्लियर करते हुए जाना है, क्योंकि इतने सारे क्वेश्चंस हो रहे हैं, एग्जाम हो रहे हैं कि आप क्वेश्चन क्या करेंगे वो हर टॉपिक से ढूंढ के लाएंगे। तो जब हमारे पास टाइम है, स्टार्टिंग में ही हम लोगों को वो चीज़ें पढ़ लेनी है और एग्जाम टाइम पे प्रैक्टिस सेट करने ज़रूरी होते हैं। ठीक है, लास्ट मोमेंट पे आप सोचेंगे कि आप सारे चैप्टर पढ़ लेंगे और आपको समझ भी आ जाएगा, तो ये गलतफहमी होती है तब। ठीक है, तो चलिए जो देवनागरी लिपि है उसको हम देखेंगे आज पूरा कि लिपि होती क्या है, देवनागरी लिपि का विकास किस प्रकार से हुआ, इसके गुण क्या हैं, दोष क्या हैं, भारत की और कौन-कौन सी भाषाएं हैं जो इस लिपि में लिखी जाती हैं। ठीक है, तो इसे ध्यान रखना है। मैंने पूरा मर्ज करके ये टॉपिक बनाया है। अगर आप कहीं और भी देखते हैं तो आपको हर चीज़ के लिए अलग-अलग वीडियोस देखने पड़ेंगे, लेकिन मैंने इसको एक साथ मर्ज करके बनाया है। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं कि देवनागरी लिपि का विकास हुआ कैसे। इससे पहले हम देखेंगे कि आखिर जो लिपि शब्द है, ये लिपि है, ये होती क्या है। उसको जानने के लिए आपको पता होना चाहिए सबसे पहले कि भाषा क्या होती है। और पिछले दो चैप्टर से जब हमने पढ़ा, चाहे हमने देखा होगा कि हिंदी भाषा का विकास कैसे हुआ, साथ ही हमने देखा था वर्णमाला अल्फ़ाबेट हिंदी के, उसमें भी मैंने आपको बताया था कि भाषा क्या है। एक बार फिर से हम देख लेते हैं भाषा क्या होती है। जब हम अप, ध्वनि के माध्यम से अपने विचारों को प्रकट करते हैं, अपने विचारों को दूसरे के सामने रखते हैं और दूसरे से कम्युनिकेट होने का एक जरिया बनती है भाषा। ठीक है, तो उसे क्या कहते हैं, भाषा कहते हैं। जैसे मैंने आपको कहा बोल के कि आज हम देवनागरी लिपि का विकास पढ़ेंगे, तो ये क्या है, मैंने बोल के आपको बताया, आपके सामने अपनी बात रखी और आप लोग मुझसे कम्युनिकेट हुए। ठीक है, आप समझे उस चीज़ को। अब मैंने आपको कहा, ठीक है, ये तो भाषा हो गई। अब मैं आपको मैंने कहा कि मैं लिख के आपके बताऊं, लिख कर आपको बताऊंगी कि आज हम देवनागरी लिपि का विकास पढ़ेंगे। पूरा मैं सेंटेंस लिखूंगी। तो यानी हमने जिस चीज़ को लिखा है वर्णों के माध्यम से, संकेतों के माध्यम से अपने भावों को, विचारों को प्रकट किया है, उसे लिपि कहते हैं। ठीक है, दो अंतर हैं इन दोनों में, एक एक अंतर है। यानी जो भाषा है उसको क्या करेंगे, सुनने योग्य होती है सुन के, यानी श्रव्य जिसे कहते हैं, और लिपि होती है दृश्य होती है, क्योंकि हमने ये लिखा हुआ होता है। यानी लिखित संकेतों को ही क्या कहा जाता है, लिपि कहा जाता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं।
अब बात करते हैं ब्राह्मी लिपि की, ठीक है। ब्राह्मी लिपि की हम बात करेंगे तो भारत की जो सभी लिपियां हैं, चाहे देवनागरी लिपि भी हो, वो ब्राह्मी लिपि में लिखी गई है, ठीक है। एक प्रकार से कहा जाएगा तो देवनागरी लिपि का क्या है, ये पुराना रूप है ब्राह्मी लिपि। माना जाता है कि जो ब्राह्मी लिपि है वो ब्रह्मा के मुख से उत्पन्न हुई थी, इसीलिए इसको क्या नाम दिया गया, ब्राह्मी लिपि नाम दिया गया। और इसका प्रयोग सबसे पहले किया था वैदिक आर्यों के द्वारा, ठीक है। गुप्त काल में ही इसके बाद क्या होता है कि ब्राह्मी लिपि को दो भेदों में बांट दिया बांट दिया गया आगे जाके दो पार्ट्स में, ठीक है। एक हो गई उत्तरी ब्राह्मी और दूसरी दक्षिणी ब्राह्मी। यहाँ पे देख लेते हैं दक्षिणी ब्राह्मी को कि जो तमिल लिपि है इससे इसका ओरिजिन हुआ दक्षिणी ब्राह्मी से। तेलुगु कन्नड़ लिपि है इसका भी ओरिजिन यहीं से हुआ, ठीक है, जन्म। और मलयालम लिपि, इन सब का जन्म हुआ दक्षिणी जो ब्राह्मी थी उससे हुआ, ठीक है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट हो जाता है ये उत्तरी ब्राह्मी। इसमें आप देखिए इसके बाद कौन सी लिपि आई, गुप्त लिपि आई। ये क्रम है देवनागरी लिपि के विकास का, ठीक है। उत्तरी ब्राह्मी के बाद क्या आई, गुप्त लिपि आई। गुप्त लिपि के बाद क्या आई, कुटिल लिपि आई, ठीक है। और इसके बाद प्राचीन नागरी आई, ठीक है। इस चीज को समझिए, प्राचीन नागरी आई और बाद में इसे नागरी या देवनागरी कहा गया। और जब मैं आपको आगे नागरी नागरी बोलूंगी तो उसका मतलब क्या हो गया, देवनागरी, ठीक है। इसे याद रखेंगे आप लोग। तो ये कभी-कभी ऐसा क्वेश्चन पुटअप हो जाता है जब डीप क्वेश्चन पूछते हैं कि जो देवनागरी लिपि है उसका जन्म किस लिपि से हुआ, तो प्राचीन नागरी से। ज़्यादा से ज़्यादा पूछा जाए तो कुटिल लिपि से, ठीक है, इसे ध्यान रखेंगे। तो ये ब्राह्मी लिपि के दो पार्ट हो गए थे गुप्त काल में, ठीक है। चलिए अब देख लेते हैं कि जो देवनागरी लिपि है इसका नामांकरण, इसका जो नाम रखा गया वो किस किस आधार पर रखा गया, किसने रखा, ठीक है। देवनागरी लिपि को कहा जाता है लोग नागरी और हिंदी लिपि भी कहा जाता है इसे, ठीक है। इसके दो उपनाम हैं देवनागरी के। अब इसमें कुछ विद्वानों का मानना होता है, देखिए हम किसी भी चीज़ को जब पढ़ते हैं तो मैंने कहा कोई हम रचनाएं हैं उनके माध्यम से हमें पता चलता है कि इस प्रकार से विकास हुआ होगा, है ना। तो कुछ विद्वान थे, उन्होंने बताया कि गुजरात के जो नागर ब्राह्मण हैं इनका संबंध जोड़ते हैं वो इस लिपि से, नागरी लिपि से, ठीक है। इसके बाद देखा जाता है कि गुजरात में सर्वप्रथम प्रचलित होने वाली जो लिपि थी वो कौन सी थी, नागर ब्राह्मणों द्वारा जो प्रचलित लिपि थी उसको नागरी कहा गया। तो अगर आपके पास क्वेश्चन आता है कि जो देवनागरी या नागरी लिपि का ओरिजिन, जन्म किस राज्य से या कहाँ से माना जाता है, तो आंसर क्या आ जाएगा, गुजरात से। इसे ध्यान रखना, ये क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो नागरी लिपि।
अब माना गया कि जो देववाणी है, देववाणी कौन सी है? संस्कृत को देववाणी कहा जाता है और संस्कृत को भी किस लिपि में लिखा जाता है? देवनागरी लिपि में लिखा जाता है, ठीक है, इसे ध्यान रखेंगे। और नागरी तो इसको मैंने कहा यहाँ पे नाम दिया गया क्योंकि नागरी पंडित जो नागरी ब्राह्मण थे वो कहाँ के हैं? गुजरात के, उनके नाम पे ये पड़ा। उसके बाद नागरी में अगर देव शब्द जोड़ देंगे, देव यानी देवों की वाणी, संस्कृत को भी इसी लिपि में लिखा गया, देव शब्द जुड़ जाता है तो बन जाती है देवनागरी। तो ये इसका नामांकरण है कि किस प्रकार से इसका नामांकरण हुआ और ये देवनागरी लिपि कहलाई, ठीक है। चलिए अब हम देख लेते हैं कि जो देवनागरी लिपि है इसको हिंदी भाषा का अधिकृत लिपि के रूप में विकास कैसे हुआ, यानी कि जो हिंदी भाषा है इसका अधिकार देवनागरी लिपि पे कैसा हुआ कि हमें देवनागरी लिपि ही चाहिए हिंदी भाषा के लिए, ठीक है। ये बात समझ में आई कि हिंदी भाषा की जो लिपि होगी वो देवनागरी ही होगी और कोई नहीं। इसके लिए हमें देखना पड़ेगा क्योंकि ये भी हमारे टॉपिक में है तो हमें इसे डिटेल से देख लेते हैं। देखिए देवनागरी लिपि है और हिंदी भाषा, इसके लिए बहुत सारे मूवमेंट हुए, बहुत सारी रचनाएं, बहुत सारे व्यक्तियों ने इसके लिए काम किया। लेकिन शुरुआत हो जाती है ब्रिटिश काल से ही। जब ब्रिटिश काल में अंग्रेज यहाँ पे थे तो अंग्रेजों की जो भाषा थी और उसकी नीति थी वो कैसी थी? रोमन थी और फारसी लिपि की ओर इनका अधिक झुकाव था। ये चीज़ याद रखना है। ब्रिटिश लोगों की जो भाषा थी वो क्या थी? अंग्रेजी थी और अंग्रेजी की जो लिपि है वो रोमन है। साथ ही उन्होंने जितने साहित्य देखे थे, लोगों के शब्दों को देखा था, वो किस लिपि में लिखे गए थे? फारसी लिपि में, ठीक है। तो इसीलिए जो फारसी लिपि है उसको पूरी हिंदी पर थोपने का एक षड्यंत्र रचा गया कि क्यों ना हिंदी की जो लिपि बनाई जाए उसको भी क्या बनाया जाए, फारसी लिपि बनाया जाए, ठीक है। इसे ध्यान रखेंगे। इसके बाद क्या होता है, सबसे पहले जॉन गिलक्राइस्ट की बात करते हैं। इनका नाम इंपॉर्टेंट हो जाता है, जो फोर्ट विलियम कॉलेज जिसकी स्थापना हुई थी 1800 में। कुल मिला के देखेंगे तो हिंदी और हिंदी की जो लिपि है देवनागरी, इसके विकास का क्रम यहाँ से स्टार्ट हुआ, 1800 से स्टार्ट हुआ। फोर्ट विलियम कॉलेज कहाँ है? कलकत्ता में है और 1800 में इसकी स्थापना हुई। अब इसमें एक विभाग था फोर्ट विलियम कॉलेज में जिसे हिंदुस्तानी विभाग या हिंदी विभाग कहा जाता था, ठीक है। इसके जो अध्यक्ष थे, प्रथम अध्यक्ष वो कौन थे? जॉन गिलक्राइस्ट थे। इसे ध्यान रखेंगे। अब ग्राइस्ट, सॉरी गिलक्राइस्ट ने जब अध्ययन किया तो उन्होंने देखा कि भारत में तीन शैलियां प्रचलित हैं, ठीक है। वो कौन-कौन सी हैं? उन्होंने कहा फारसी शैली है यहाँ पे, जो भाषा उन्होंने देखी, हिंदुस्तानी शैली उन्होंने देखी और हिंदवी शैली उन्होंने देखी। ये चीज़ ध्यान रखेंगे। अब गिलक्राइस्ट ने हिंदुस्तानी शैली को प्राथमिकता दी और कारण क्या था? क्योंकि उन्होंने देखा जो हिंदुस्तानी शैली है इसमें अरबी और फारसी शब्दों का बहुत अधिक प्रयोग किया गया है।
ठीक है, समझेंगे आप इस चीज को। तो कुल मिलाकर आप देखेंगे तो गिल क्राइस्ट ने हिंदुस्तानी के नाम पे असल में उर्दू का ही प्रचार किया। ठीक है, काम तो इन्होंने किया इस पे, लेकिन इनडायरेक्टली क्या किया, उर्दू, उर्दू का ही प्रचार किया कि लिपि कौन सी होनी चाहिए, उर्दू होनी चाहिए। चलिए इसके बाद आ जाती है अदालत संबंधी विज्ञप्ति। अब अदालतों में विज्ञप्ति और जो काम होता था वहां पर भी जो देवनागरी लिपि थी इसको जगह नहीं मिली थी। ठीक है, जो मतलब विकास का हम क्रम देख रहे हैं कि क्या-क्या हुआ होगा, बहुत सारी चीज़ें हैं जो हमें पता नहीं है वो भी हुई होंगी, लेकिन हम मेजर चीज़ें देख रहे हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। अब अदालत संबंधी विज्ञप्ति आई अठारह सौ सैंतीस में। तो इसमें क्या होता है कि जो अंग्रेज हैं, अंग्रेजों की कंपनी थी, ठीक है, उनके द्वारा, अंग्रेजों के द्वारा कहा गया कि अदालतों में फारसी के साथ-साथ जो फारसी लिपि है उसके साथ-साथ जो देसी भाषाएं हैं उनको भी स्थान दिया गया। ठीक है, एक तो फारसी को दिया ही गया था स्थान, अब उन्होंने कहा जो देसी भाषाएं हैं भारत में इनको भी अदालत कचहरी में जगह दी जाएगी। इसके लिए उन्होंने क्या किया, स्टार्टिंग बंगाल के लिए उन्होंने बांग्ला भाषा और बांग्ला लिपि का प्रयोग यहाँ पर अलाउड कर दिया। उसके बाद जो यूपी, मध्य प्रदेश, बिहार प्रांतों में इन्होंने क्या किया, भाषा के रूप में हिंदी का प्रचलन किया, लेकिन लिपि क्या रहने दी, उर्दू ही रहने दी, उर्दू का ही प्रचार किया। इस चीज को समझ रहे हैं आप। भाषा तो हिंदी ला गए, ये इन्होंने देखा देखी कर दी कि चलो भाषा ला गए, लेकिन हिंदी की लिपि बना के किसे लेके आ गए, उर्दू को लेके आ गए। अब मुसलमान वर्गों ने क्या किया कि उर्दू का समर्थन किया और उन्होंने कहा कि क्यों ना ऐसा कुछ किया जाए कि हिंदी को अद-, अदालत से ही नहीं बल्कि शिक्षा से भी बाहर निकाल दिया जाए। ठीक है, इसके लिए मुसलमानों ने आंदोलन चलाना स्टार्ट कर दिया। अब अंग्रेजों के सामने दो ऑप्शन आ गए, उर्दू और हिंदी के लिए कौन सी लिपि यूज करें वो। तो अंग्रेजों के बीच भी दो मतभेद हो गए। ठीक है, एक उर्दू के समर्थक बन गए और एक हिंदी के समर्थक बन गए। ये दो चीजें आप ध्यान रखेंगे। ठीक है, अंग्रेज भी दो गुटों में बट गए, जहां उन्होंने हिंदी को प्राथमिकता दी और उसकी लिपि के लिए उर्दू का क्या किया, प्रयोग किया कि उर्दू लिपि होनी चाहिए। तो कुछ ने कहा हिंदी होनी चाहिए और उसकी लिपि देवनागरी होनी चाहिए। ठीक है, तो दो ग्रुप यहाँ भी बंट गए और रिजल्ट कुछ नहीं निकला। इसके बाद अगर हम बात करेंगे राजा शिव प्रसाद, जिन्हें सितारे हिंद के नाम से भी जानते हैं, इन्होंने नागरी लिपि, नागरी यानी देवनागरी, ठीक है, नागरी लिपि और हिंदी भाषा के लिए बहुत सारा काम किया इन्होंने, ठीक है, अपने लेवल से। इसके बाद हम बात करेंगे तो फेडरिक जॉन सॉर आ जाते हैं और ये कौन थे, ये एक अंग्रेजी अधिकारी थे, ठीक है, अंग्रेजी अधिकारी थे ये। और इन्होंने क्या किया कि जो न्यायालय हैं, जो अदालतें हैं, इसमें हिंदुस्तानी भाषा और भाषा कौन सी थी हमारी, हिंदी, और देवनागरी लिपि का समर्थन किया, ठीक है, एक अधिकारी के रूप में इन्होंने समर्थन किया, तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट हो जाता है जॉन सॉर के द्वारा।
इसके बाद हम देखते हैं गौरी दत्त को, और मेरठ के एक बहुत प्रसिद्ध पंडित थे ये, और इन्होंने भी जो नागरी प्रचार है यानी देवनागरी के प्रचार के लिए कई अपनी सेवाएं दी इन्होंने, ठीक है, जिनको भुलाया नहीं जा सकता है। जैसे इन्होंने 1874 में नागरी प्रकाश नामक एक पत्र का प्रकाशन किया ताकि देवनागरी लिपि को क्या मिले, पहचान मिल सके। इसके अलावा देवनागरी गजट, देवनागर, देवनागरी प्रचारक, बहुत सारे पत्रों का इन्होंने प्रकाशन किया और हिंदी और देवनागरी लिपि के लिए काम किया, ठीक है, गौरी दत्त ने। इसके बाद देखेंगे तो आ जाते हैं भारतेंदु हरिश्चंद्र। भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का योगदान भी बहुत बड़ा है क्योंकि इन्होंने नागरी आंदोलन में अपना अहम योगदान दिया था कि हमारी जो भाषा हिंदी है इसकी लिपि नागरी यानी देवनागरी ही होनी चाहिए, ठीक है, इसे ध्यान रखेंगे। इसके बाद अठारह सौ बयासी की बात करेंगे तो शिक्षा विभाग जो आयोग है इसका एक पत्र था, उसका जवाब भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने दिया और क्या कहा देखिए कि सभी सभ्य देशों की अदालतों में उनके नागरिकों की बोली और लिपि का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। जो और देश हैं उन्होंने कंपेयर किया कि जो भी सभ्य देश हैं उनकी अदालतों में जो उनके नागरिकों की बोली यानी भाषा है और उस भाषा की जो लिपि है उसका प्रयोग किया जाता है, ठीक है। और यही ऐसा देश है यानी भारत ही एक ऐसा देश है जहां न तो अदालती भाषा शासकों की मातृभाषा है और ना ही प्रजा की। यानी चाहे अंग्रेज हमारे क्या हैं, हमारे इस समय क्या थे, हम पे शासन कर रहे थे, ना उनकी मातृभाषा है अदालत में और ना ही प्रजा की जो भाषा है हिंदी वो वहाँ पे है, ठीक है। तो इसका मतलब समझिए आप, ना इंग्लिश को ना हिंदी को किसी को प्राथमिकता नहीं दी जा रही है, बल्कि कभी उर्दू कभी फारसी और और भाषाओं को ये ला रहे हैं। तो ये स्टेटमेंट किसका है, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी, हरिश्चंद्र का, ठीक है। चलिए अब मैंने आपको फर्स्ट वाला जो हमने टॉपिक पढ़ा था उसमें भी बताया था कि नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना हुई थी अठारह सौ तिरानवे में और किसके सहयोग से, मदन मोहन मालवीय जी के सहयोग से, ठीक है। काशी वाराणसी में हुआ था और उद्देश्य क्या था इसका, नागरी प्रचार व हिंदी भाषा के विकास के लिए कार्य करना है, ठीक है। जब भी हिंदी भाषा के लिए काम किया होगा किसी ने तो उनका सबसे ज़्यादा मोटो क्या रहता था कि देवनागरी लिपि को अपनी हिंदी भाषा की लिपि बनाना है, बस ये उनका मेन मकसद था। तो वैसे ही काम किया मदन मोहन मालवीय जी ने और किसके माध्यम से, नागरी प्रचारिणी सभा जो अठारह सौ तिरानवे में स्थापित की। इसके बाद अगर आप देखेंगे तो मदन मोहन मालवीय जी के नेतृत्व में सत्रह सदस्यीय प्रतिनिधि मंडल मिलने गया जो लेफ्टिनेंट गवर्नर थे तब एंटोनी मैकडोनल्ड से, ठीक है, उनसे मिले वो, उन्होंने एक पत्र दिया और इसी मुलाकात के बाद अगर आप देखेंगे तो परिणाम हुआ कि जब 1900 आया, 1900 में गवर्नर साहब ने फारसी के साथ नागरी को भी अदालतों और कचहरियों में समान अधिकार दे दिया। तो ये एक उपलब्धि थी, ठीक है, देवनागरी लिपि के लिए कि फारसी के साथ साथ किसको भी यहाँ पे अधिकार दे दिया, नागरी यानी देवनागरी लिपि को। चलिए, तो इसके बीच भी बहुत सारे आंदोलन और काम किया होगा। अब आ जाते हैं इसके बाद संविधान सभा पे। जब हमारा संविधान लिखा जा रहा था तो संविधान सभा में बहुत दिनों तक बहुत बहस चली कि आखिर किस भाषा को राजभाषा बनाया जाए और उसकी लिपि क्या बनाई जाए। तो ये तो बिल्कुल सही था, ये तो बिल्कुल क्लियर था कि अगर हिंदी को राजभाषा बनाया जाएगा तो उसकी लिपि किसी भी हालत में देवनागरी ही होगी, क्योंकि इसी के लिए तो ये आंदोलन चल रहे थे पीछे से, ठीक है, तो लिपि तो यही होगी, ये अंडरस्टूड था। तो इसी आधार पर अगर आप देखेंगे तो संविधान सभा में भाषा संबंधी विधेयक पारित किया गया और उसी दिन 14 सितंबर उन्नीस सौ उनपचास को संविधान ने हिंदी को राजभाषा, ऑफिशियल लैंग्वेज और लिपि देवनागरी को अपनाया। इसे याद रखेंगे आप, ठीक है। और इसीलिए 14 सितंबर को क्या मनाया जाता है, हिंदी दिवस मनाया जाता है। और किस आर्टिकल में है ये मैंने पढ़ा रखा है आप लोगों को 343 में। चलिए, तो कुल मिला के हम कहेंगे कि जो 150 सालों से लंबा संघर्ष चला आ रहा था देवनागरी लिपि को अपनाने के लिए और हिंदी भाषा की एकमात्र लिपि होगी देवनागरी लिपि, तो वो सफल हो गया था। 150 साल हमने क्यों कहा, मैंने आपको बताया जो फोर्ट विलियम कॉलेज था इसकी स्थापना हुई थी 1800 में, ठीक है, और उसके बाद उन्नीस सौ उनपचास में जब संविधान सभा द्वारा इसको अपनाया गया तो 150 सालों का जो लंबा स्ट्रगल था वो कंप्लीट। चलिए अब देख लेते हैं देवनागरी लिपि की कुछ विशेषताएं जहाँ से क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। इसके गुण हम अलग से देखेंगे, दो चार चीज़ें आप देखिए। जैसे जो देवनागरी लिपि होती है, और लिपि के अर्थ में फिर से बोल रही हूँ, जिसे हम लिख के व्यक्त करते हैं जिन विचारों को, वो लिपि कहलाती है। और भाषा क्या होती है, जिसे बोल के हम लोग एक्सप्रेस व्यक्त करते हैं। चलिए, तो इसकी सबसे पहली विशेषता क्या है कि जो देवनागरी लिपि है उसको बाईं से दाईं ओर लिखा जाता है। यानी जैसे आपको स्क्रीन में दिखा दिख रहा होगा कि हमने इसको, हमारा बायां हाथ होता है इस साइड, यहाँ से हम इसे लिखना स्टार्ट करते हैं दाहिनी ओर की तरफ, ठीक है। जबकि हम फारसी लिपि या उर्दू की बात करेंगे तो इन दोनों को दाईं से बाईं ओर लिखा जाता है, ठीक है, यहाँ अपोजिट साइड पे, इसे ध्यान रखना, ये क्वेश्चन कई बार पूछ लिया जाता है। साथ ही जो देवनागरी लिपि है ये अक्षरात्मक लिपि है, यानी अक्षर वर्णों के माध्यम से जिस जिसे लिखा जाता है वो लिपि है ये देवनागरी लिपि। कई बार विशेषताओं में ये चीज पूछ ली जाती है। अब देवना देवनागरी लिपि जो है इसके कुछ गुण हैं और कुछ दोष हैं, उनको हम देखेंगे, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम इसकी विशेषता, इसके गुण देख लेते हैं। जो ये लिपि है इसमें एक ध्वनि के लिए एक ही वर्ण संकेत है, ये इसकी पहली विशेषता है, ठीक है। इसे समझिए कि जो हम ध्वनि निकालेंगे उसी वर्ण को लिखेंगे हम, ठीक है। क बोला है तो क ही लिखेंगे उसे। दूसरा देखिए, जो ध्वनि का नाम वही वर्ण का नाम, ठीक है। जैसे हमने बोला ग, ध्वनि का नाम भी वही है और वर्ण का नाम भी वही है, ठीक है, तो वैसे ही हम उसे लिखते हैं। दूसरा, मूक वर्ण नहीं है, यानी अगर हम बोलेंगे नहीं तो इसके लिए कोई वर्ण नहीं है। मूक यानी जिसको हम एक्शन से करते हैं वो नहीं है इसमें, ठीक है। चलिए, साथ ही अगर आप देखेंगे तो एक वर्ण में दूसरे वर्ण का भ्रम नहीं है। अगर ऊ बोला है तो ऊ ही है वो, ऐसा नहीं कि हम उसे कुछ और समझ लें, तो ऐसा भ्रम नहीं है। साथ ही अगर आप देखेंगे जो देवनागरी लिपि है इसकी जो वर्णमाला है, जो हमने कल ही पढ़ी, परसों पढ़ी सॉरी, उस वर्णमाला को क्या है, वैज्ञानिक पद्धति के अनुरूप लिखा गया है सिस्टमेटिक तरीके से, ठीक है। छठा देख लेते हैं, प्रयोग बहुत व्यापक है देवनागरी लिपि का। जैसे हमने कहा कि संस्कृत, हिंदी, मराठी, नेपाली और बहुत सारी लिपियां हैं जिनकी एकमात्र लिपि क्या है, देवनागरी लिपि है। तो इसका क्षेत्र क्या है, बहुत बड़ा है, ठीक है। साथ ही अगर आप देखेंगे तो भारत की अनेक लिपियों के निकट है। माना कि सब जो भाषाएं हैं भारत की उनकी लिपि देवनागरी नहीं है, लेकिन उनके काफ़ी निकट है ये, ठीक है। एक और विशेषता है इसकी कि जो प्रत्येक वर्ण होता है वो शिरोरेखा से बंधा होता है। अब इस शिरोरेखा को समझ लेते हैं ये होता क्या है। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है बरसात, ठीक है, तो लिखा है लेकिन इस पे लाइन नहीं डाली है, और आगे मैंने लिखा है बरसात और उस पे एक लाइन डाल दी है, तो यही लाइन क्या है, शिरोरेखा है, इसे ध्यान रखें, ठीक है। और जो भारत है यहाँ पे आगे देखेंगे मैंने लाइन डाल दी तो यही क्या है, शिरोरेखा है। और अगर आप देखेंगे जब हम जल्दबाजी में लिखते हैं तो हम उसके ऊपर लाइन नहीं डालते, यानी शिरोरेखा का प्रयोग नहीं करते हैं, लेकिन शुद्ध रूप क्या होता है कि जो शिरोरेखा से बंधा होता है वो देवनागरी लिपि की एक विशेषता है, ठीक है। अगर हम बात करेंगे इसमें बहुत सारे जो विराम चिन्ह हैं, पूर्ण विराम को छोड़कर, ठीक है, बहुत सारे चिन्ह हमने अंग्रेजी से लिए हैं, इसमें जो रोमन लिपि है उससे भी लिए हैं देवनागरी लिपि में, इसे ध्यान रखेंगे।
तो ये मेजर क्या है, इसके गुण हैं और कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। आगे मैं इनसे रिलेटेड क्वेश्चन भी बनाऊंगी, ठीक है। चलिए अब इसके दोष देख लेते हैं। दोष इसमें बहुत सारे हैं, लेकिन हम मेजर पढ़ेंगे कि क्या-क्या इसमें प्रॉब्लम है। सबसे पहले इसकी प्रॉब्लम क्या है देवनागरी लिपि की, कि इस लिपि में जो फॉन्ट हैं, ठीक है, फॉन्ट टाइप है जो, वो 400 से अधिक हैं, तो उतने फॉन्ट को याद करना पड़ता है, जो कि एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है, इसकी एक ये कमी है, ठीक है। साथ ही कुछ अनावश्यक वर्ण हैं, अगर आप देखेंगे, पूरा अध्ययन करेंगे इसमें, तो मैंने स्क्रीन में जो लिखे हुए हैं ये ऐसे वर्ण हैं जिनको सही तरीके से प्रोनाउंस उच्चारित करना कोई इसको सही तरीके से नहीं कर पाया, तो आप और हम कैसे करेंगे, ठीक है। तो आप देखिए, इनको मैं भी ढंग से नहीं पढ़ पाऊंगी और आप भी नहीं, तो ये कुछ अनावश्यक वर्ण हैं इस लिपि में, ठीक है। चलिए कुछ देखिए समरूप वर्ण में भ्रम है। अब मैंने कहा बोलेंगे तो भ्रम नहीं है, हमने जो विशेषता देखी उसकी, लेकिन जब बच्चों को आप पढ़ाने के लिए बिठाओ यूकेजी या फर्स्ट से, तो उनको प्रॉब्लम होती है जब वो स्टार्ट करते हैं घ और ध में, ठीक है। तो लिखने में इनको प्रॉब्लम होती है, यानी समरूप जो वर्ण है उनमें प्रॉब्लम है। म को बच्चे भ लिख देते हैं, ख को र और व लिख देते हैं, तो वो पहचान नहीं पाते उन चीज़ों को, तो ये क्या है, एक इसका एक दोष है, ठीक है। साथ ही अगर देखेंगे तो वर्णों को संयुक्त करने के लिए निश्चित व्यवस्था नहीं है कि उनको जब साथ में जोड़ा जाएगा तो एक पर्टिकुलर कोई एक रूल नहीं है, अलग-अलग तरीके के जो विद्वान है उसको अलग-अलग तरीके से डिफाइन करते हैं। चलिए साथ ही एक और दोष है, जैसे ई मात्रा, ई मात्रा को हम ऐसे लगाते हैं ना, तो कोई भी वर्ण, जैसे हमने लिखा किसने, तो क हमने लिखा, उससे पहले ही हमने ई मात्रा का क्या लगा दी, यहाँ पे छोटी ई की मात्रा लगा दी, तो वर्ण से पहले ही मात्रा का प्रयोग कर दिया गया है, तो ये भी क्या है, इसका एक दोष है, ठीक है। साथ ही मात्रा लगाने की कोई निश्चित पद्धति नहीं है। कई बार जैसे हम लिखते हैं अंत, तो हमने क्या कर दिया, बिंदी यहाँ लगा दी, आगे मैंने लिखा अंत, तो निश्चित नहीं है कि क्या लगेगा, एक पर्टिकुलर नहीं है, दोनों सही हैं, कभी कोई किसी को गलत बता देता है, कभी सही बता देता है, तो एक चीज़ें सही नहीं है, ये इसकी क्या है, एक फॉल्ट है, ठीक है। तो ये इसके दोष हो गए हैं। गुण भी देख लिए, दोष भी देख लिए, विकास क्रम देख लिया इसका, नामांकरण देख लिया इसका, आखिर लिपि होती क्या है वो भी हमने देख ली, भाषा क्या होती है वो भी देख ली है। अब अब देख लेते हैं जहां से क्वेश्चन पूछा जाता है, एक और टॉपिक लास्ट, कि देवनागरी लिपि में लिखी जाने वाली भारतीय भाषाएं, एक तो हिंदी लिखी जाती है, और कौन सी भाषाएं हैं वो हम देख देखिए जो मैंने चार सेट करके लिखे हैं, ये सारी भाषाएं भारत में जो हैं ये देवनागरी लिपि में लिखी जाती हैं। तो नंबर वन में जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट में है, नंबर दो में जो है वो थोड़ा कम इम्पॉर्टेंट है उससे, नंबर तीन में याद करना है, चार में भी याद करना है, यानी याद आपको होना चाहिए, लेकिन जो आपके पहले और दूसरे हैं बिल्कुल इनको याद कर लीजिए, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बहुत आते हैं, ठीक है। जैसे हमने कहा पहले में हिंदी, संस्कृत, मराठी और नेपाली, नेपाली और कोंकणी, ये सब किस में लिखी जाती हैं? देवनागरी लिपि में, और यहाँ से क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए, ठीक है। दूसरे में याद करिए आप, पाली, सिंधी, कश्मीरी और हरियाणवी भी किस में लिखी जाती है? देवनागरी लिपि में। और अगर आजकल आप क्वेश्चन पूछें अगर नए तरीके से कि डोगरी, गढ़वाली, कुमाऊनी और बोडो जो हैं वो किस लिपि में लिखी जाती हैं, अगर वो पहले तो मेन मेन जगह की भाषाएं पूछते थे, लेकिन अब जो हमारे ऐसे क्षेत्र हैं जैसे पहाड़ के, जो नॉर्थ ईस्ट के स्टेट हैं, उनकी पूछने लगे, तो इनको भी याद रखना है कि ये देवनागरी लिपि में लिखी जाती है, ठीक है। इसके अलावा भोजपुरी, संथाली, राजस्थानी, मैथिली, ये सब भी देवनागरी लिपि में लिखी जाती हैं, तो इन सब को आप याद करें, ठीक है। पहला और दूसरा इम्पॉर्टेंट है, है तो सारे इम्पॉर्टेंट, ठीक है। तो एक साथ हमने देवनागरी लिपि को समझा, उसके विकास को समझा। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखिएगा, अच्छे से जैसे बन पाते हैं वैसे नोट्स आप बनाइए। क्वेश्चन मैं इनसे रिलेटेड लाऊंगी, मैंने आपको बोला है पहले भी, क्वेश्चन मैं बाद में करवाऊंगी, एक बार हमारा सिलेबस तो कंप्लीट हो जाए, आप इसको डिटेल से पढ़िए। और ऐसा नहीं है कि जो मैंने पढ़ा है बिल्कुल वही आप उतना, अगर आपसे और भी हो पाता है तो तुरंत अपने नोट्स में ऐड कर लीजिए। चलिए मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। अगर कोई सजेशन है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएंगे। अच्छा लग रहा है तो भी बताइए, बुरा लग रहा है तो भी बताइए, कमेंट ज़रूर करिएगा। वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।